हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ chicken cheese roll की recipe. बहुत इजी और बहुत टेस्टी है, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए देख लेते हैं। इसके लिए हमने 700 ग्राम चिकन का बारीक कीमा लिया है। एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, एक छोटा चम्मच हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च डालेंगे, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, एक छोटा चम्मच चाट मसाला डालेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे, एक चम्मच टिक्का मसाला डालेंगे, बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे। ये देखिए, ये हमने दो ब्रेड लिया है। इस पे हमने थोड़ा पानी डाल दिया था। इसमें से पानी को अच्छे से निकाल लेंगे। ब्रेड को कीमा में डालेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। दो अंडे लेंगे, एक छोटा चम्मच काली मिर्च डालेंगे, टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने ब्रेड क्रम्स लिया है, एक चम्मच काली मिर्च डालेंगे, इसको हम मिक्स कर लेंगे। एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे, एक छोटा चम्मच मिर्च पाउडर डालेंगे, इसको भी मिक्स कर लेंगे। अब हम एक सिल्वर पेपर लेंगे, तेल लगा लेंगे। आप प्लास्टिक शीट भी ले सकते हैं। एक चम्मच चिकन की स्टफिंग डालेंगे, इसको हम फैला लेंगे। इस पे हम धनिया पुदीना की चटनी डालेंगे, चीज़ डालेंगे, इसको हम इस तरह रोल कर लेंगे। इस तरह हम इसको आराम आराम से रोल कर लेंगे। और ये देखिए, हमारा रोल रेडी है। रोल को अंडे में डिप करेंगे, ब्रेड क्रम्स लगा लेंगे। इसको हमने डबल कोटिंग लगाया है, आप इसको एक सिंगल कोटिंग भी दे सकते हैं। इसको आप इस तरह ब्रेड क्रम्स लगाने के बाद एक हफ्ते तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। ये देखिए, ये हमने बना लिया है। बाकी के भी इसी तरह बना लेंगे। कढ़ाई में तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे, रोल डालेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम रोल को फ्राई करेंगे। इसको हम चार से पाँच मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे। ये देखिए, अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसको दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। ये देखिए, रोल अच्छे से फ्राई हो गया है। इसको हम निकाल लेंगे और बाकी के भी फ्राई कर लेंगे। और हमारा chicken cheese roll तैयार है। बहुत टेस्टी और बहुत इजी recipe है। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। हमारे चैनल indian zaika को सब्सक्राइब कीजिए। आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।